हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर हाजिर हूं आप साथ एक नए और बहुत महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, सरकार की तरफ से होली का बड़ा गिफ्ट, यानी अब गरीब परिवारों के लिए खुला खजाने का पिटारा। दस बड़े ऐलान सरकार की तरफ से किए गए हैं, जिसमें आपको बिजली फ्री दी जा रही है, पाँच सिलेंडर दिए जा रहे हैं फ्री में, आवास दिया जा रहा है, राशन दिया जा रहा है, पेंशन दिया जा रहा है, वहीं गेहूं, चावल, चीनी भी मुफ्त दी जा रही है सरकार की तरफ से। वहीं महिलाओं के खाते में यहाँ पे हज़ार रुपये से लेके दो हज़ार रुपये तक पर महीने के हिसाब से रकम भी भेजी जा रही है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कौन-कौन से प्रदेश में ये योजनाएं चल रही हैं, साथ ही साथ यहाँ पर सरकार की तरफ से जो सिलेंडर जो प्रोवाइड किए जा रहे हैं फ्री में, वो कौन-कौन से राज्यों में दिए जा रहे हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। इसके अलावा आपके मन में कोई प्रश्न है कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे सरकार की तरफ से, यानी यहाँ पे गरीब परिवारों को तोहफे का खजाना खोल दिया गया है, जिसमें अब परिवारों को सरकार की तरफ से आर्थिक सहायता के साथ साथ दस बड़े ऐलान भी किए गए हैं, जिसमें महिलाओं से लेकर वृद्धावस्था पेंशन, एलपीजी गैस सिलेंडर, राशन, बिजली, तमाम ऐसी योजनाएं हैं जो सरकारों को तरफ से दी जा रही है। यानी होली की इस पावन पर्व पर गरीब परिवारों को बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है। तो आज इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं तो सारी जानकारी आपको होगी और आप अपने यहाँ अपने प्रदेश में योजनाओं का लाभ भी ले पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पहली योजना की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नई योजना को लॉन्च कर दिया गया है, जिसका नाम है पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना। इस योजना को हाल ही में प्रधानमंत्री ने शुरू की है। इस योजना का उद्देश्य है मुफ्त बिजली प्रदान करना। इस योजना के माध्यम से देश के एक करोड़ घरों में तीन सौ यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी, जिससे वो काफ़ी ज़्यादा लोगों को सुविधा मिलने वाली है। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के माध्यम से आपको सोलर पैनल दिया जाएगा और इसमें अठहत्तर हज़ार रुपये तक यहाँ पे सब्सिडी भी आपको दी जाएगी। अगर आप सोलर पैनल लगवाते हैं तो इसमें सरकार की तरफ से जो लागत लगेगी उसमें आपको अठहत्तर हज़ार माइनस कर दिया जाएगा। यानी सरकार की तरफ से बड़े अपडेट यहाँ पर दे दिए गए हैं। इसी कड़ी में अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट योजना के बारे में, तो नेक्स्ट योजना है प्रधानमंत्री आवास योजना, जिसका उद्देश्य भारतीय नागरिकों को जिनके पास खुद का पक्का मकान नहीं है उन्हें पक्का घर बनाकर देना। इसी कड़ी में बहुत सारी योजनाएं जैसे पीएम जनमन योजना चलाई जा रही है, जिसमें दो दशमलव उनतालीस लाख नागरिकों को यहाँ पर एक लाख लोगों को जो कि यहाँ पे सरकार की तरफ से बड़ा अमाउंट भेजा गया है। दो दशमलव उनतालीस लाख रुपए पर व्यक्ति यहाँ पे सरकार की तरफ से मकान बनाने के लिए दिया गया है। वहीं गरीबी रेखा निचले वर्ग के लोगों को अस्थायी आवास प्रदान करने हेतु यह सरकार तरफ से यह योजना चलाई जा रही है। यह योजना ग्रामीण और शहरी क्षेत्र के लोगों को समर्थन प्रदान करती है ताकि वह स्वयं के लिए एक घर खरीद सकें, सुरक्षित रह सकें। इस योजना के तहत आवास के तहत लाभार्थियों को अस्थायी आवास प्रदान किया जाएगा। इस योजना का लाभ इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक मिलेगा। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत एक दशमलव दो दो करोड़ रुपए घरों को निर्माण की मंजूरी दी गई है। यानी बड़ी अपडेट सरकार की तरफ से दी गई है। यानी पाँच साल में पहले तो दो करोड़ घर बनाए जाएंगे, वहीं साल 2024 में एक दशमलव बाईस करोड़ नए घरों की मंजूरी दे दी गई है। तो अभी तक आप आपने आवेदन नहीं किया है तो आवेदन कर लीजिएगा। साथ ही साथ जो बंजर ज़मीन है, बंजर भूमि है, उस पर सरकार जो कि स्वयं घर बनाकर गरीब परिवारों को अलॉट करेगी, गरीब परिवारों को यहाँ पर उनका पक्का मकान देगी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण योजना है। नेक्स्ट योजना के बारे में अगर बात करते हैं तो सरकार ने किसानों को लोन से राहत दिलाने के लिए किसान कर्ज माफी योजना के अंतर्गत प्रदेश के करीब छियासी लाख से अधिक किसानों को एक लाख तक का लोन माफ़ कर चुकी है। इस योजना के अंतर्गत खास करके छोटे एवं सीमांत किसानों को लोन माफ़ किया जा रहा है ताकि वे नए सिरे से खेती बाड़ी कर सकें। तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से जिन किसानों ने 25 मार्च 2016 के पहले यहाँ पर लोन लिया था, उन सभी किसान धारकों को यहाँ पर जो कि लोन माफ़ किया जा रहा है, इसकी लिस्ट भी जारी की जा रही है। तो इसी कड़ी में अगर आपने लोन लिया है, दूसरा यहाँ पर आपका लोन 25 मार्च 2016 का पहले का है, तो आप इसका आवेदन कर सकते हैं। सरकार इसकी जो कि भरपाई कर रही है, गरीब किसानों को यहाँ पर मुक्त कर रही है उनके कर्ज से। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। इसके अलावा आपके मन में कोई प्रश्न हो तो कमेंट जरूर करिएगा। नेक्स्ट योजना है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, जो कि सरकार की तरफ से यहाँ पे पाँच सालों के लिए बढ़ा दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंगलवार शाम को हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल बैठक में इससे जुड़े प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई। यानी अगर बात की जाए तो इस योजना के तहत गरीब परिवारों को हर महीने पाँच किलो राशन मुफ्त दिया जाएगा। कैबिनेट में पीएम जी के वाई योजना का जो कि एक जनवरी 2024 से अगले पाँच वर्षों तक बढ़ा दिया गया है, यानी अब 2028 तक फ्री में राशन दिया जाएगा। अंत्योदय राशन कार्डधारी, वहीं पात्र गृहस्थी राशन कार्ड धारकों के लिए बड़ी खबर है सरकार की तरफ से। यहाँ पर आपको गेहूं, चावल और आपको बाजरा प्रोवाइड कर रही है सरकार। इसी कड़ी में अगर बात करें यहाँ पे कौन-कौन से ऐसे राशन कार्डधारी हैं जिनका अब नाम कट जाएगा, यानी उनका राशन कार्ड ब्लॉक कर दिया जाएगा। उनके अंतर्गत अगर बात की जाए तो आपके पास अगर किसी प्रकार का चारपहिया वाहन है, चाहे मोटर आपका कार हो, चाहे आपका ट्रैक्टर हो, तो यहाँ पर आपका राशन कार्ड कटने वाला है। इसी कड़ी में अगर बात करें आपके पास सशस्त्र लाइसेंस है, या आप किसी प्रकार के सरकारी नौकरी करते हैं, या आप सरकारी पेंशन धारक हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, रिटायर्ड के बाद आप पेंशन पाते हैं, इस दौरान भी आपका यहाँ पर जो कि राशन कार्ड ब्लॉक होने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप इनकम टैक्स जो कि रिटर्न फाइल करते हैं, यानी आप कर करदाता हैं तो आपको भी यहाँ पर सरकार की तरफ से इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। नेक्स्ट योजना बात करते हैं, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत की बात करते हैं तो 2016 में की गई थी। इसमें गरीब परिवारों को जो चूल्हे पर खाना बनाती हैं धुएं से मुक्त करने के लिए सरकार ने यहाँ पर उज्ज्वला गैस शुरुआत की इस योजना का, जिसमें महिलाओं को खास तौर पर इनसे जोड़ा गया। इस महिला, इस योजना के माध्यम से तकरीबन अभी 10 करोड़ 32 लाख महिलाओं को जोड़ दिया गया है, यानी 10 करोड़ से ज़्यादा यहाँ पर महिलाओं को एलपीजी गैस कनेक्शन प्रोवाइड कर दिया गया है। इसी कड़ी में अगर बात करें तो यहाँ पर 75 लाख महिलाओं को और जोड़ा जाना बाकी है। अभी तक आपने इसका आवेदन नहीं किया है तो आप अपने नज़दीकी एजेंसी में जाके अपना आवेदन कर दें, या मैंने इस पर मैंने अलग से भी वीडियो प्रोवाइड किया था कि अपना एलपीजी गैस कनेक्शन कैसे आवेदन करें, इस पर आप जाके वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बात करें तो इस योजना के ज़रिए सरकार गैस चूल्हा भी फ्री देती है। इस योजना के ज़रिए सभी महिलाओं को गैस चूल्हा प्राप्त कर सकते हैं। इस योजना के माध्यम से गरीब वर्ग की महिलाओं को गैस कनेक्शन देकर उनके सस्ते सिलेंडर से उपलब्ध करा रही है सरकार। वहीं सौ रुपये की, की गैस कन, गैस में कटौती भी की गई है। जो सिलेंडर आपको नौ सौ रुपये मिलता था वह सिलेंडर अब आठ सौ तीन, आठ सौ पाँच रुपये में दिया जा रहा है। इसी कड़ी में अगर बात करें यहाँ पर सब्सिडी भी सरकार तरफ से उज्ज्वला गैस कनेक्शन धारियों को दी जा रही है। तो ये बड़े अपडेट सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं। वहीं अगर मैं नेक्स्ट योजना के बारे में बात करता हूँ तो जहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से दो फ्री सिलेंडर दिए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से दो फ्री फ्री सिलेंडर दिए जा रहे हैं। पहला सिलेंडर आपको यहाँ पे दीपावली पर दे दिया गया और दूसरा सिलेंडर आपको होली पर दिया जा रहा है। तो कल से आवेदन होना शुरू हो गया है। आप अभी तक आवेदन नहीं किए हैं, अगर आपके पास उज्ज्वला गैस कनेक्शन है तो आप इसका आवेदन कर सकते हैं। आप अपने नज़दीकी किसी गैस एजेंसी में जाकर अपना सिलेंडर भरवा सकते हैं, जो कि सरकार तरफ से फ्री सिलेंडर दिया जा रहा है। इसी कड़ी में बात करें यहाँ पर उत्तराखंड सरकार की तरफ से अगर बात की जाए तो तीन सिलेंडर यहाँ पर सरकार द्वारा दी जा रही है फ्री में। यानी यहाँ पर सरकार की तरफ से अगर बात की जाए तो टोटल पाँच सिलेंडर आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं फ्री में। इसी कड़ी में अगर बात करते हैं नेक्स्ट योजना के बारे में तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो महिलाओं के लिए खासतौर पर योजनाएं चलाई जा रही हैं, जो कि यहाँ पर एक हज़ार रुपये से लेके दो हज़ार रुपये तक रकम आपके खाते में भेजे जा रहे हैं। दिल्ली सरकार की तरफ से भी बड़ा ऐलान कर दिया गया है कि यहाँ पर भी एक हज़ार रुपये महिलाओं को दिए जाएंगे। लोकसभा चुनाव के बाद से इसका आवेदन शुरू होगा। वहीं बात करें महतारी बंधन योजना, जो कि छत्तीसगढ़ योजना की सरकार की योजना है, जहां पर एक हज़ार रुपये की पहली किस्त जारी कर दी गई है। अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है तो आवेदन जरूर कर दीजिएगा। इसी कड़ी में अगर बात करते हैं यहाँ पर कर्नाटक सरकार की तरफ से दो दो हज़ार रुपये महिला मुखिया को यहाँ पे सरकार हर महीने प्रोवाइड कर रही है। तो ये सारी योजनाएं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, गरीब परिवारों के लिए सरकार की तरफ से चलाई जा रही है। होली का बड़ा तोहफा। तो आशा करते हैं सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को यहीं सब वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।